इनके लबे रंगी की ठावें ती के जिसने तो ऐसा करन ना शरन जाइज है या ना जाइज है तो अभी तक आप इतने बड़े हो कर बच्चों की चीज़े खा रहे हो खेर ये सूरत जाइज की नहीं है या ना बालिक बच्चे के हाथ में जो समान होता है बिस्कुट कुर कुरे या कुछ भी मीठा खटा खाने का तो उसमें अक्सर देखाए जाता है कि घरों के अंदर बड़े लोग उसमें हाथ डालके कुछ चीज़ चक लेते हैं या कभी-कभी बच्चे महबत में किसी के आगे पैकिट कर देता है तो घर के दूसरे अफराद उ भी भी नहीं सकता और उसको हिबा भी नहीं कर सकता तो ऐसी सूरत में जो चीज यह बच्चे के हाथ में खाने के समाने उसमें से जो बड़े लोग खाते हैं वह सूरत उनकी जाइज नहीं है तो ऐसा नहीं करना चाहिए बहुत सारे लोगों को दर असल लगेगा क्या कि उन पढ़ते होंगे अक्सर यूटूब पे तकारीर वगेरा के रद्ध भावियत के तो चैनल होंगे लेकिन आप लोगों की जरूरत के जो मौाशरे के अंदर सवाल जवाब ये गलत फेह में उसके मुतालिक चैनल बहुत कम है और जब आदमी इलम इदीन से दूर रहता है जब कोई चीज पहली मरदाबा सुनता तो उसको सुनने से यही लगता है कि हमने आज से पहले तो कभी सुनी नहीं हाला कि आज से पहले वो सुनते जब किसी उलमा इदीन की बारगा में जाकर बेट थे या पिर कहीं किसी सोर्स से वो इलम इदीन हासिल करते तो ये चीज़ किया है और एक दाइरा बरकरार किया है कि इसके हक यहां तक है अब आब बात करते हैं अगर गौवर्मेंट को ऐसा मामला करती है जिसमें खावतिन के तालुक से कोई आवाज उठाई जाती है तो उसमें सब लोग एक तरफा होके बोलते हैं कि इसलाम ने औरत के हक दिये हैं किसी को बोलने की जरूरत नहीं तो ऐसे मामले में जब इसलाम ने औरत के उसको हक दिये हैं मर्द के हक दिये हैं तो क्या नाबालिक को उसके हक नहीं तो ये तो महरूम करने वाली बात है कि क्यामत में कि नाबालिक इस चीज़ का इतराद नहीं करेगा, कि मेरे समान को कोई बिना पुछे खाता था, कि मेरे लिए कोई एकाम नहीं थे, तो अल्ला रसूल की शरीयत और इसकी खिकमते बहुत जादा हैं और बहुत प्यारी हैं, कि मुर्दे तक के भी हुकुक को बयान कर दिया गया है, कि बाद इसकी वफात के इसको कौन लोग कफन देंगे, और किस तरह इसका जनाज़ा पढ़ाए जाएगा, दफनाए जाएगा, लहाजा शरीयत ने किसी को भी जब उसकी वफात के बाद तनहा नहीं छोड़ा, तो उसकी हायात में किस तरह तना चोड़ेगी, लहाजा नाबालिक के भी अपने हुकोक होते हैं, एक दिन के पैदा हुए बच्चे के भी अपने कुछ हुकोक हैं, कि वालित के लिए उसके क्या हके हैं, क्या अधा करने, तो ऐसी सूरत में ये काम नाजाइज है, कि नाबालिक बच्चे की चीज़ लोग खा लेते हैं तो यह नहीं देखना चाहिए यह अजीव सी बात लग रही है पहले बार सुनिए कि इसमें चीज़ खाने भी क्या गूना यह देखना चाहिए कि शरीयत में उसके भी हके और उसका हक पामाल किया जाएगा तो जाहर से बाते गुना का पहलो होगा अभी कोई आपका ही सामान या आपकी चीज़ कोई बिना प्यूचे उठा के खा ले या फिर यह कि आपकी चीज़ में कम ही करते तो आपका हो गए यह तो शरीयत में जाइज नहीं तो आपके लिए नाजाइज है और बच्चे के लिए कैसे जाइज है कि वो बच्चा शरीयत में नहीं आता की अपने अब फिर भी को अपने बच्चे हैं ना बालिक के बालिक के अपने हग रहर एक के अपने अपने अलग-णध हाग है हायात से लेके वफात दुझ लिहाज ये मामला जो आप करते हो ये बिल्कुल भी जायज नहीं अब इसमें बच्चे अपनी अगर खुशी से भी दे तो ऐसे सूरत में भी नहीं ले सकते कि वो तो छोटा है ना समझे और इस तरह का जिसने ली है वो उसको वापस भी कर दे करें इस तरह कि जैसे उसको जि खेलने का सिलसे लाओता तो महां अक्सर देखा जाता है कि वो खा ले दें कभी-कभी ये चीज़े हरकते महमानों में भी होती है कि बच्चे के आत्म को चीज होती है वो महमान को नहीं घर वाले खुद बोलते हैं बेट अंकल को चीज दो आंटी को खाने को दो उनको बहुत सारे ऐत्राज गरेंगे वहतव करेंगे अधर बहुत सारे ये कहेंगे तो बहुत जादक पेची दिये तो इसमें एक आसानी भीर एक आप सुन लें इस से पहले कोई बच्चा खाए और आप के दो चार रेप टजड़ दो तो इसमें एक रियायत का पहलो मैं बता दूं ताकि कि किसी पे सखती भी ना गुजरे और वो रियायत का पहलो ये है कि आप अगर बच्चे को या नी छोटे बच्चे को कोई भी चीज दें तो वो उसकी मिल्क में उसको मालिक बना के ना दें बलके आप दिल में इतना लिया रखे किlax का मालिक मैं ही हूं मैंने इसको ये खाने के विए दी है लहाजा अगर कोई मेरी तरफ से इजाज़त है कोई और भी खाय तो उसमें कोई अरज वाले बात नहीं है जब ऐसा मामला पाय जाएगा तो आप खुद भी गुना से बचोगे इंशालला ताला आपकी ये नियत दूसरे कि मसल्माने को भी गुना से बचा देगे इसकी मिसल्जे समझेगे मिसाल के दौर मैं की बच्चे के फ्रोंटी दिलाता हूं तो जब इसक आप में दूनि तो मैं इसको मालिक की नियत नहीं करूंगा की ये तेतरा है तू रुख ले, बलकि मैं नियत करूंगा ये मेरा समाने ये तू खाले, ये मेरा समाने, ये तुम लोग खाले, तो अब उसमें से जितने बच्चे खाएंगे, उसमें कोई हरजनी, क्यूंकर मेरी तरफ से इजाज़त आम हो चुकिये, तो इसी तरह जब आप किसी छोटे बच्चे को कोई ऐसी चीज दें, जो खास छोटे बच्चे क में दे दिया जाता है तो हमारे उर्फ में यहीं मशूर है कि वह डब्बे का मालिक वह बच्चा नहीं होगा मैं बच्चों की उन चीज़ों की बात कर रहा हूं जो बजाहिर लगते हैं कि यह बच्चों ही के लिए है इसको कोई दूसरा नहीं खाएगा और वह बच्चों के मारूफ होती है जैसकी मैंने मिसाले बिस्कुट और कुरगुरे के पैकेट से दी के यह मिलकियत ही हो जाती है बच्चों की जनम दिन यह खोशी कोई आद़ किलो एक किलो का डबला है बच्चे के हाथ में महबत में रख दिये तो बच्चा मालिक नहीं है फिर वो घर के जाता है थो माले हो यह जाती कि लेकिन बच्चों कोकुछ ऐसी सूख्यमि सबसक्राइख करफ दिया जाता है कि यह इतनी वड़ी रखम बच्चों को दी नहीं जाती तो हमारे उर्फ में वो उसके घरवाले मालिक होंगे लेकिन बच्चों को कुछ ऐसी कम रकम दी जाती है कि जिसके घरवाले मालिक करार नहीं पाते है जैसे बच्चे महमान आए बच्चे को खाने के लिए चीज के लिए ले बिटाई दस रुपे ले और बाहर ज जाएगी जैसे कि दो चार पांस दस रुपे चीज के लिए दे जाएंगे अब इन से जो चीज खरीदी जाएगी तो जाहिर से बात है कि फिर वो चीज बच्चे की अकेली मिल्क में होगी फिर उसको कोई नहीं खा सकता अब ऐसा भी होता है कि कभी कभी घर के जो अफराद हो हैं जैसे वालिद्वगेरा काम पर से आने के बाद कभी एसा मौकापड़ता है तो वो कोई चीज लाते हैं बदा बच्चे के हाथ में नहीं होती क्योंके हम वालिद भी जानते किसी बच्चे के लिए के बेटा ये तेरे लिए ले लाँ तो फिर वो उसका मालिक हो जाएगा तो जो चीज जादा होती है ना तादाद में कि जो घरवालों के लिए होती है बच्चे को दे दी जाएगी तो उसके मालिक बच्चे नहीं होंगे वो घरवाले होंगे अब वो इसमें रियायत यह बरत्नी चाहिए जब आप किसी को उसका मालिक बनाए चोटे बच्चे को तो उसka मालिक नlements बनाए बलके अपने दिल में उसको खुद मुतमेन रखें कि इसका मालिक मैं ही हूँ, यह सिर्फ इसे खाने के लिए दिये, तो ऐसी सूरत में बच्चा मालिक नहीं होगा, आप मालिक होंगे, और आप यह अपने दिल में कहे भी सकते हैं, यह बच्चा खा लेगा, इसमें से कोई भी खाई मेरे तरफ से जब आपकी तरफ से इजाज़त हो जाएगी असल मालिक की तरफ से, तो फिर उसमें से बच्चा भी खा सकता है, कोई दूसरा अफराद भी खाएगा, तो उसमें भी हरज नहीं है, इसी तरह अगर महमान है, और वो बच्चे को कोई चीज देते हैं, जैसे लाते हैं, कोई तो वो भी दिल में उसको मालिक ना बनाए, बलके दिल में ये इरादा कर लेंगे, ले बेटा तुम ये खालो, दिल में रखें कि चीज मेरी है, सिरफ तुम खालो मालिक नहीं हो तो अब कोई भी खालेगा, ये भी आप इरादा कर लें, तो फिर उसमें कोई भी शामिल हो जाए कोई बच्चा चख ले तो इसमें कोई रज नहीं होता तो छोटी मोटी चीज़े बच्चों को दिलाते वक्त कभी मालिक ना करें मालिक खुद रहें उसको सरफ खाने के लिए दे दें और इसमें कोई अलफास कहने की जरूरत नहीं मिसाल आप इसमें क्या जुम्ले कि आपको सुनाई आए दिल में ही कर लें देते वक्त सरफ खामुशी से कि ये मेरा समाने ये खा ले और इसमें से कोई भी खायागा कोई रज नहीं तो इसमें से कोई भी चख सकता है तो मैंने इसकी दोनों तफसीलात जो है अर्ज कर दी किस माल का मालिक बच्चा होगा कि इसका नहीं होगा और कौन सा माल खाया जा सकता कौन सा नहीं खाया जा सकता है अमीद आपके लिए ये मुकंबल जिनका सवाल ता सारे जवाब हो गए हूंग इसमें एक एक पहलो मैंने बयान कर दिया महमान धारी का भी और वैसे भी फिर भी बहुत सारी चीज़े रह जात हूँ